Cos 48 degree minus sin 42 degree, इसको हम लोग को इवेलुएट करना है। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे, cos को sin के टर्म पे लिखेंगे। तो cos theta equal to sin 90 degree minus theta, ये कम्प्लीमेंट्री रिलेशनशिप है trigonometry का। ओके, क्या करना है कि cos को sin के टर्म पे लिखना है, तो जिसको चेंज करना है उसको LHS side में रखो, ठीक है, और वो कन्वर्ट होके क्या होगा उसको हम लोग देखेंगे। तो अगर हम लोग अभी इसको चेंज कर रहे हैं तो इसको भी चेंज कर सकते हैं। जैसे इसको चेंज करेंगे तो साइन को LHS side में रखना, साइन थीटा, तो ये कन्वर्ट होके cos के टर्म पे आएगा, ठीक है, बेसिक लॉजिक है। तो ये रहा जियोमेट्रिक वाला जो हम लोग का कम्प्लीमेंट्री एंगल्स का जो होता है कि सम 90 डिग्री होता है, वो यहाँ भी होल्ड है, ठीक है। तो यहाँ देख लो, एक ऑब्जर्व करना, यहाँ थीटा है, करेक्ट, तो यहाँ भी थीटा है। अब थीटा के जगह में हम लोग यहाँ cos 48 degree लिख देंगे, मतलब 48 डिग्री। तो यहाँ थीटा था, करेक्ट, यहाँ भी थीटा, तो यहाँ 48 आ गया, तो यहाँ भी 48 डिग्री, सॉरी, ठीक है, 48 डिग्री। अब 90 डिग्री माइनस 48 डिग्री कितना हो जाएगा, 42 डिग्री। तो साइन 42 डिग्री ये चेंज हो गया। देख लो, हम लोग को जो करना था cos, मतलब cos को हम लोग को साइन के टर्म पे लिखना था। अब हम लोग जो क्वेश्चन दिया है उसको लिख लेंगे, तो cos 48 degree minus sine 42 degree. Okay, अब 48 डिग्री के इसके जगह में हम लोग इसको लिख देंगे जितना हम लोग को आया है, मतलब इसको कन्वर्ट करके। ओके, तो sin 42 degree minus sin 42 degree कितना हो गया, 0, ठीक है।